जय हिंद बच्चों। हर साल हजारों बच्चे ऐसे हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ अपनी कोर्स की फीस की अफोर्डेबिलिटी की वजह से बड़े-बड़े स्टैंडर्ड कोचिंग्स की जिनकी फीस चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार तक चली जाती है, इनको वो अफोर्ड नहीं कर पाते और इस वजह से उनकी तैयारी अधूरी रह जाती है। इस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके BHU Pathshala अपने प्लेटफॉर्म पे लेकर के आ गया है अफोर्डेबल प्राइस एवर में लीगल स्टडीज की कंप्लीट बैच को। जी हाँ फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, BHU Pathshala की इस प्लेटफॉर्म पे हम लेकर के आ गए हैं CUET UG के लिए, क्लैट के लिए, एलेट के लिए, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, कोई भी लीगल स्टडी से रिलेटेड आपका सब्जेक्ट हो, फिर चाहे वो क्लास ट्वेल्थ का सब्जेक्चुअल नॉलेज ही क्यों ना हो, कंप्लीट CUET UG के लिए, क्लैट के लिए, एलेट के लिए हम लेकर के आ गए हैं BHU Pathshala के हमारे प्लेटफॉर्म पे लीगल स्टडीज की कंप्लीट क्रैश कोर्स की वीडियो। और आपको एक बात बता दें, इस कोर्स की डिजाइनिंग के टाइम पे, इस कोर्स की पूरी पीपीटीज के प्रिपरेशन के टाइम पे हमने क्या किया था कि जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं, फिर चाहे वो क्लैट के पेपर्स हो जो कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के फॉर्म में आते हैं, चाहे वो एलेट के पेपर्स हो जो कि फैक्चुअल फॉर्मेट में आते हैं, या फिर CUET UG के पेपर हो जो कि आपके डायरेक्ट नरेशन के क्वेश्चंस होते हैं, इन सारे टाइप्स के questions, mostly asked questions, topic सबको एनालाइज करके अच्छे से हमने तैयार की है अपनी आने वाली पीपीटीज, जिसमें हम डिस्कस करेंगे लीगल स्टडीज के कंप्लीट कोर्स को हमारे इस प्लेटफॉर्म BHU Pathshala पे। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के आपके लिए लेकर के आ गए हम ये पूरा बैच उन बच्चों के लिए, खासतौर पे ये बच-, ये बैच है जिसको वो अफोर्ड नहीं कर सकते, जो बहुत बड़ी बड़ी फीसेस को अफोर्ड नहीं कर सकते। हम जानते हैं कि आप किस तरीके से मेहनत करके अपनी CUET UG की जर्नी को कंप्लीट कर रहे हैं और इस जर्नी में हेल्प करेंगे हम BHU Pathshala आपके साथ में। हम ऐसा नहीं कर सकते कि आपसे हम साठ हजार सत्तर हजार रुपए डिमांड करके आपकी पूरी अफोर्डेबिलिटी को खराब कर दें। आप जो, हम जानते हैं किस तरीके से आपके पेरेंट्स जो है स्ट्रगल करके आपके मनी मेकिंग करते हो और फिर आप पढ़ाई करते हो। तो आपकी इस चीज को लेते हुए मोस्ट अफोर्डेबल प्राइस पे हम ये पूरा कोर्स लेकर के आ गए हैं, जिसकी डिटेल हम आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। आप इस वीडियो में पहले कंप्लीट करते हैं हमारे सिलेबस को, क्या अप्रोच रहने वाला है हमारे आने वाली इस वीडियोस में, जिसमें हम कवर करेंगे लीगल स्टडीज को। सो बिना किसी देरी के आइए स्टार्ट करते हैं हमारे ऑफिशियल सिलेबस को और अप्रोच की वीडियोस के लिए। हम उससे पहले देख लेते हैं कि एडवांटेजेस ऑफ कोर्स, इस कोर्स में क्या एडवांटेजेस रहने वाली है आपके लिए। एक छोटा सा टाइम लेकर के हम इसको भी देख लेते हैं। तो complete set of all basic legal concept asked in exams, आपके क्लैट के एग्जाम में, एलेट के एग्जाम में, CUET UG के एग्जाम में जो सभी के सभी कॉन्सेप्ट्स आपसे पूछे जाएंगे लीगल स्टडीज को, उन सारे कॉन्सेप्ट्स को हम यहाँ पे इनरोल कर लिया। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं कि जो भी वीडियोस हम इसमें लेकर के आएंगे सारे के सारे वीडियोस टॉपिक वाइज होंगे, कॉन्सेप्चुअल होंगे, आपके टॉपिक से रिलेट करते होंगे। कोई भी एक्स्ट्रा चीज हम इसमें ऐड नहीं कर सकते, कोई भी हाइपर चीजें हम इसमें ऐड नहीं कर सकते जो कि बियॉन्ड योर अंडरस्टैंडिंग चली जाए। एंट्रेंस एग्जामिनेशन में जो पूछा जाता है उसी की तैयारी आप अगर करेंगे तो आप जरूर से अपने एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई कर लेंगे। तो बिल्कुल भी हाई थिंकिंग नहीं रखनी है, मोरेल अपना अच्छा रखना है। जो भी चीजें हम आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं BHU Pathshala के इस प्लेटफॉर्म पे ट्रस्ट करके आप हमसे जुड़े रहिए और इन चीजों को हमारे साथ में कवर करते रहिए। So complete set of all basic legal concept asked in exam, जो भी आपके एग्जाम में, CUET के एग्जाम में, क्लैट के एग्जाम में, एलेट के एग्जाम में जो भी चीजें आपसे पूछे जाने वाली हैं उन सारे चीजों का हम कंप्लीट सेट लेकर के आ गए हैं। Prepared keeping in mind all law entrance examination pattern. जी हाँ दोस्तों, क्लैट की तैयारी कर रहे हो आप, एलेट की तैयारी कर रहे हो, CUET UG की तैयारी कर रहे हो, सभी जगह पे यही चीजें आपसे पूछी जाने वाली हैं। लाइक क्लास ट्वेल्थ अगर आप देखोगे ना पूरा बुक आपके सीयूईटी यूजी के ऑफिशियल सिलेबस में अगर आप देख रहे हो तो जो भी आपका सिलेबस है वही आपका सीयूईटी यूजी का सिलेबस है और सारी की सारी चीजें वहीं से आपसे पूछी जाती हैं। तो इसीलिए सारे के सारे एग्जाम पैटर्न्स को जो लोग आप लोगों को ना जो बड़ी बड़ी कोचिंग्स होते हैं वो आपसे कहते हैं क्लैट के लिए आप अलग तैयारी कर लो, एलेट के लिए आप अलग तैयारी कर लो, सीयूईटी के लिए आप अलग तैयारी कर लो, ये आपको बुद्धू बनाने का काम करते हैं। यहाँ पे जो प्रिपरेशन होती है, लॉ कभी किसी के लिए बदलने वाला नहीं होता, लॉ के सब्जेक्ट्स लॉ के सब्जेक्ट्स ही रहते हैं, ठीक है। तो आपको जो भी तैयारी करनी है, हम आपको जो तैयारी करा रहे हैं वो सारे के सारे एग्जाम पैटर्न्स में आपसे पूछी जाएंगी, फिर चाहे वो क्लैट का एग्जाम पैटर्न हो, चाहे वो एलेट का एग्जाम पैटर्न हो, चाहे वो सीयूईटी यूजी का पैटर्न हो, ठीक है। नेक्स्ट, अफोर्डेबल कोर्स एवर। जी हाँ फ्रेंड्स, यही तो हमारे इस कोर्स का सबसे बड़ा सरप्राइज है। एक पूरी की पूरी सीयूईटी यूजी की प्रिपरेशन हिस्ट्री में इवोल्यूशन लेकर के आ रहा है BHU Pathshala, जिसमें हम डिस्कस करेंगे, हम डिस्कस करेंगे लीगल के सारे कॉन्सेप्ट क्लैट के लिए, एलेट के लिए, सीयूईटी यूजी के लिए at the most affordable price ever, जो कि वीडियो के लास्ट में आपके लिए मैंने रखा है। Best quality content BHU Pathshala पे तो आप कंटेंट के बारे में बात ही नहीं कर सकते, लाइक बेस्ट क्वालिटी कंटेंट हम आपको देते हैं अपने सारे सब्जेक्ट्स की, ठीक है। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी स्लाइड्स को, ठीक है। तो ये हमारा पार्ट वन, लाइक हमारे सिलेबस का पार्ट वन अब हम देख लेते हैं। पार्ट देखो, ये हमारा जो है ना ये ऑफिशियल सिलेबस भी है, साथ ही साथ हम किस वे में वीडियोस लाएंगे अपनी, इसका एक आपको ओवरव्यू भी है, ठीक है। तो सिलेबस को हम लोगों ने कितने पार्ट्स में तोड़ लिया है वो आपको अभी दिखेगा, जिसमें हम लोग सारे के सारे ऑफिशियल सिलेबस को कवर करेंगे। तो पार्ट वन डिस्कस करता है जुडिशरी के बारे में। जुडिशरी क्या होती है, यानी कि जो हमारी न्यायपालिका होती है। जब भी आप क्लैट की प्रिपरेशन कर रहे हो, एलेट की प्रिपरेशन कर रहे हो, सीयूईटी यूजी की प्रिपरेशन कर रहे हो, आप एक कॉलेज में जाने के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, वहां जाकर के आप अपनी ग्रेजुएशन के साथ में लॉ पढ़ोगे, लॉ पढ़ने के बाद में आप लॉयर बनोगे, लॉयर बनने के बाद में चाहे आप प्रैक्टिस करो, किसी कंपनी के साथ में जुड़ के कंसल्टेंट बनो, या फिर जुडिशरी की तैयारी करो। इन सभी चीजों को करने के लिए आपका पहला स्टेप क्या रहने वाला है? पहला स्टेप रहने वाला है कि हम सबसे पहले कॉलेज में एनरोल करें। तो उसमें आपके जो जुडिशरी का पोर्शन रहने वाला है वो क्या रहने वाला है? Structure and hierarchy of courts and legal offices in India. Structure and hierarchy का मतलब क्या लेवल रहता है जुडिशरी का। जिस तरीके से आप देखते हो ना कि सबसे नीचे क्या रहता है, जो हमारे लोअर कोर्ट्स रहते हैं, उनके ऊपर क्या रहता है, district court, civil courts, criminal courts, tribunals, ये सब होते हैं। उनके ऊपर हमारे आते हैं हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के ऊपर आता है हमारा सुप्रीम कोर्ट। तो इन सारे कोर्ट्स की हायरार्की के बारे में, इन कोर्ट्स की जो जुडिशरियल ड्यूटीज हैं, किस तरीके से ये हमें हमारी ड्यूटी, अपनी ड्यूटीज परफॉर्म करते हैं, इसके बारे में, इनका स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, हायरार्की क्या रहने वाली है, इन सभी चीजों के बारे में जुडिशरी की हम पढ़ेंगे हमारी आने वाली वीडियोस में। देन हम बात करेंगे legal officers in India, advocate general, उसके बाद में हमारे अटॉर्नी जनरल, इनकी ड्यूटीज क्या होती है, इनकी पोजीशन क्या होती है, इनकी क्या लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है स्टेट को, सेंटर को लेकर के, इन चीजों के बारे में भी इनके फैक्ट्स के साथ में, डेट्स के साथ में, फैक्चुअल नॉलेज के साथ में, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज के साथ में हम इन चीजों को कवर करेंगे। Constitutional, constitution roles and impartiality of judiciary, ये संविधान वाला कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है निर्माण, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जुडिशरी, किस तरीके से जुडिशरी का कॉन्स्टिट्यूशन हुआ, किस तरीके से जुडिशियल ड्यूटीज बनी, जुडिशरी ओवरऑल बना कैसे इंडिया में एक पूरा फॉर्मेट, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। रोल्स क्या होती है जुडिशरी की, न्याय देना ये तो हम सबको पता है, पर किस वे में ये नहीं पता है, इसी को हम लोग को चेंज लाना है अपने अंदर। क्या होता है ये पता है, कैसे होता है ये चीजें हम देखते हैं हमारी कोर्स की वीडियोस में, ठीक है। तो रोल्स क्या होने वाली है जुडिशरी की, इंपार्शियलिटी, जुडिशरी सबके लिए बराबर हो, चाहे आप हो चाहे हम हो चाहे हमारे अदर टीचर्स हो, दुनिया में नहीं सॉरी इंडिया में जितने भी लोग रह रहे हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को जितने लोग मान रहे हैं, सबके लिए हमारा क्या रहने वाला है, जुडिशरी बिल्कुल ही सेम रहने वाला है। तो इंपार्शियलिटी ऑफ जुडिशरी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। Next, appointment, training, retirement, removal of जजेस। किस तरीके से आप एक जज बन सकते हो, किस तरीके से आप अपना ट्रेनिंग करोगे जज बनने के बाद में, कैसे आपका रिटायरमेंट होगा, और अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की वैलिडिटी को लाइक ओवरव्यू करते हो तो उसमें आपको ये भी पता चलेगा कि किस तरीके से जजेस को रिमूव भी किया जा सकता है, क्या लीगल प्रोविजन है जिसके आधार पर ये सारी चीजें की जा सकती है। इसको हम लोग पढ़ेंगे अपनी आने वाली वीडियोस में, क्योंकि यही आपके एंट्रेंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक है। Next, courts and judicial reviews. Suppose करो आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कोई एक केस लेकर के जाते हो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अपना जजमेंट देता है जिससे कि आप क्या हो, एक्सेप्ट नहीं कर पाते हो, बोलते हो नहीं मैं तो इससे एग्री नहीं हूं। आप कहां अप्रोच करते हो, नेक्स्ट आप अप्रोच करते हो, वहां पे भी आपको जो जजमेंट मिलता है आप बोलते हो कि भैया हम इससे भी सेटिस्फाइड नहीं है। फिर आप हाई कोर्ट जाते हो, हाई कोर्ट से भी आप सेटिस्फाइड नहीं हो, आप सुप्रीम कोर्ट तक जाते हो। सोचो एक केस को आप कहां से कहां तक ले जा सकते हो जस्ट टू अपील कर करके कि आप उससे अगर सेटिस्फाइड नहीं हो तो, ठीक है। तो ये सारी चीजें किसमें हमें देखने को मिलती है, कोर्ट्स एंड जुडिशियल रिव्यूज में, जिसके बारे में हम कहां पढ़ने वाले हैं, आने वाली अपनी वीडियोस में पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट, टॉपिक्स ऑफ लॉ। जब हमारा जुडिशरी खत्म हो जाएगा तब हम लोग पढ़ेंगे topics of law. Topics of law में law of property, law of contracts, law of torts, introduction to criminal law in India, इन सारी चीजों के बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं बहुत अच्छे तरीके से। प्रॉपर्टी में आप कैसे सेल करते हो, आप किसी चीज को बाई करते हो, बायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, बायर की लाइबिलिटीज क्या होती हैं, सेलर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, सेलर के क्या राइट्स होते हैं, आपके जो रीजनेबल अमाउंट क्या पे कर सकते हो, किस तरीके से दो लोगों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है, किन बातों का ध्यान रखना होता है, कॉन्ट्रैक्ट्स के टाइप क्या होते हैं, वॉइड क्या होता है, वॉइडेबल क्या होता है, ये सारी चीजें हमसे कहां पूछी जाती हैं, ये सारी चीजें हमसे पूछी जाती है हमारे एग्जाम में। और इनके बारे में डिटेल एंड एम्फेसाइज नॉलेज हमें कहां मिलेगी, हमारी लीगल स्टडीज के आने वाली इस कंप्लीट बैच में। Next, introduction to criminal law in India. किस तरीके से क्रिमिनल लॉ का यानी सीआरपीसी का और आईपीसी का इंट्रोडक्शन हुआ इंडियन लॉ में, इंडियन जुडिशरी में, इन चीजों के बारे में भी हम कहां पढ़ने वाले हैं, अपने आने वाली इन वीडियोस में कवर करने वाले हैं। तो ये हम पढ़ेंगे टॉपिक्स ऑफ लॉ में, और इन सबकी सेपरेट वीडियोस मिलने वाली है आपको, तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, बहुत ही अच्छे से और प्रिसाइसली कवर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, आर्बिट्रेशन, ट्रिब्यूनल, एडजुडिकेशन और एडीआर, ठीक है। आर्बिट्रेशन क्या होता है, ट्रिब्यूनल्स क्या होते हैं, एडजुडिकेशन और एडीआर क्या होता है। भैया बहुत सारे लोग रहते हैं हमारे इस पूरे भारत में, सवा सौ करोड़ की आबादी है, और अगर इसमें हम सौ डेढ़ सौ कोर्ट्स अगर हैं, सिर्फ एक हजार के करीब जजेस हैं, इतने के लोगों के आधार पे तो जजमेंट्स नहीं कर सकते ना। जजमेंट करने के लिए बहुत सारे लोग चाहिए। तो कोर्ट्स क्या करती हैं, हाई कोर्ट्स क्या करती हैं, सुप्रीम कोर्ट क्या करती हैं, ये क्रिमिनल कोर्ट, तो आपके civil court, tribunals, adjudication tribunals, alternate dispute resolutions का गठन करती हैं कि आप इस विभाग के केस को देखिए। लाइक सपोज करो करप्शन के लिए एक अलग ट्रिब्यूनल बना दिया गया, एक्साइज के लिए एक अलग ट्रिब्यूनल बना दिया गया, अल्कोहल से रिलेटेड क्राइम्स के लिए एक अलग ट्रिब्यूनल बना दिया गया। मतलब डिपार्टमेंट्स बांट दिए कि भैया ये आपका कॉलम है, आपको इसमें कंप्लीट करना है जजमेंट, ताकि हमारा वेटेज हो जाए कम और हम और भी इंपॉर्टेंट जजमेंट्स को देख सके ध्यान से। तो ये चीजें हमें किसमें देखने को मिलती हैं, arbitration, tribunal, adjudication and ADR. अलग अलग टॉपिक्स में हम इसको कवर करेंगे, जैसे एडवर्सरियल एंड इंक्विजिटोरियल सिस्टम। अब एडवर्सरियल एंड इंक्विजिटोरियल सिस्टम क्या होता है, इसके बारे में भी हम लोग कहां पढ़ने वाले हैं अपनी एक आने वाली वीडियोस में। फॉर एग्जांपल मैं बता दूं, ये एडवर्सरियल और इंक्विजिटोरियल सिस्टम ऑफ जुडिशरी होता है। एक इसमें से ऐसा होता है जिसमें कि जजेस खुद इनरोल होकर के इन्वेस्टिगेशन करते हैं, और दूसरा ऐसा टाइप है कि जिसमें जजेस ऑर्डर देते हैं और जो पुलिस डिपार्टमेंट होता है या जो इंक्वायरी कमेटी होती है वो इंक्वायरी करती है। ये बेसिक डिफरेंस होता है। अब नाम से बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है, ऐसे समझा दूंगा कि सारे के सारे लीगल कॉन्सेप्ट्स आपके ब्रेन में रहने वाले हैं और आप अपने छोटे भाई बहनों को बताओगे, पढ़ाओगे इन सारे टॉपिक्स के बारे में, इस बात की गारंटी लेता हूं मैं गोकुल। ठीक है, introduction to alternate dispute resolution, यही से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो अल्टरनेट डिस्प्यूट रिजोल्यूशंस के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। टाइप्स क्या होते हैं अल्टरनेट डिस्प्यूट रिजोल्यूशंस के, आर्बिट्रेशन क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स क्या होते हैं, मीडिएशन क्या होता है, दो लोगों के बीच में मध्यांतर कराना मीडिएशन कहलाता है। लीगली पर इसको कैसे पढ़ेंगे, इस चीज के बारे में हम लोग पढ़ेंगे अपनी वीडियोस में। कॉन्सिलिएशन क्या होता है, लोक अदालत क्या होता है, ऑम्बड्समैन क्या होता है, लोकपाल और लोकायुक्त क्या होता है। ठीक है, अगर आप समझते हो ना यार कि सिर्फ बुक पढ़ के आप कर सकते हो तो ये थोड़ी सी दिक्कत होती है। लाइक बच्चे हैं जो कि इस चीज़ को कंप्लीट कर सकते हैं, पर अगर आप अपने कॉन्सेप्ट्स पे एक भी डाउट नहीं रहना चाहते हो, आप चाहते हो कि जो भी चीज़ें हम लोग पढ़ें वो एकदम क्रिस्टल क्लियर हो, एग्जाम में आए तो मतलब आए, क्लियर करो तो करो। अगर ऐसा करना चाहते हो तो आप प्लीज हमारी बैच को इनरोल कर सकते हो हमारे दिए हुए नंबर पे पंचानवे उन्नीस अड़तीस बत्तीस बहत्तर पे कॉल करके। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आर्बिट्रेशन, ट्रिब्यूनल, एडजुडिकेशन और ADR. Next, human rights in India, किस तरीके से जो मानवाधिकार होते हैं इंडिया में, ह्यूमन राइट्स किस तरीके से होता है, इसके कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन सीयूटी में, क्लैट में, एलिट में पूछे जाते हैं, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे अपनी वीडियोस में, जिसमें हम लोग इंट्रोडक्शन ऑफ इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में पढ़ेंगे, constitutional framework and related laws in India, constitutional framework क्या रहता है इंडिया में और इससे रिलेटेड लॉज के बारे में भी हम लोग कहां पढ़ने वाले हैं, अपनी वीडियोस में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, complaint mechanism of quasi judicial bodies, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक्स जो कि मैं आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूं, इसको हम लोग सेपरेट वीडियोस में कवर करने वाले हैं, तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए। ठीक है, लीगल प्रोफेशन इन इंडिया, हम लोग लीगल की पढ़ाई कर रहे हैं, लॉ की पढ़ाई कर रहे हैं, तो क्यों कर रहे हैं भाई? ताकि हम लोगों को बहुत सारी जॉब मिल सके आगे चल के, और भी हम लोग को अपॉर्चुनिटीज मिल सके इस फील्ड में ग्रो करने के लिए। इंडिया इतना बड़ा है, कितने सारे लॉयर्स भी तो हैं पर, ठीक है, तो हम लोग देखेंगे लीगल प्रोफेशन इन इंडिया, एडवोकेट्स एक्ट 1961, जो भी एडवोकेट्स को रेगुलेट करने के लिए लॉ बनाया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं एडवोकेट्स एक्ट, जो कि 1961 में हुआ था। Bar council of India, lawyers and professional ethics क्या होती हैं, किस तरीके से आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, एज अ लॉयर क्या आपको फॉलो करने पड़ते हैं, जजेस के सामने कैसे बिहेव करना पड़ता है, एडवर्टाइजिंग बाय लॉयर्स, किस तरीके से वो एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं कि नहीं। आपको एक बात बता दें, डायरेक्टली आप अपनी एडवोकेसी की ना एडवर्टाइजमेंट भी नहीं कर सकते, है ना। जैसे आप अपनी मान लो कोई एक स्वीट शॉप है तो आप बड़े बड़े बैनर लगा सकते हो ना कि गोकुल स्वीट हाउस ऐसे करके, पर अगर आपके पास में आप अगर लॉ पढ़ रहे हो तो आप उसमें ये नहीं बता सकते कि गोकुल लॉयर ऐसे करके आप एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। इसलिए जो एडवोकेट्स होते हैं अपनी एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते। अपॉर्चुनिटीज क्या होती है लॉ ग्रेजुएट्स के लिए, लीगल एजुकेशन कैसी है इंडिया में, क्लैट के थ्रू कर सकते हैं, सीयूईटी के थ्रू कर सकते हैं, लाइक कुछ बच्चे BHU में पढ़ाई करते हैं, AU में पढ़ाई करते हैं, बहुत सारे लॉ कॉलेजेस हैं जहां पे जा करके हम लोग लॉ की पढ़ाई करते हैं। तो legal education in India, liberalisation of the legal profession, women and the legal profession in India, तो स्पेशल कॉन्टेक्स्ट में, स्पेशल कॉन्टेक्स्ट में जा जा करके इन सारे टॉपिक्स को हम लोग बहुत ही डिटेल में कवर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड देख लेते हैं हम। लीगल सर्विसेज, ठीक है, लीगल सर्विसेज क्या क्या होती है, legal background, free legal and under criminal law, legal aid by the state, ठीक है। लाइक अगर कुछ केसेस ऐसी होती हैं जैसे मान लो किसी का मर्डर हो गया या किसी के साथ में कल्पेबल होमिसाइड हो गया, तो उसके केस पर्सन टू पर्सन नहीं होते, उसके केस पर्सन विथ स्टेट हो जाते हैं। लाइक वो केस जो होता है वो हमारे सोसाइटी के अगेंस्ट, हमारे स्टेट के अगेंस्ट होता है, ठीक है। तो इसके लिए क्या हो जाता है, हम लोग legal aid by the state हो जाता है वो चीजें। इसके लिए आप लोग बिल्कुल भी कंफर्म मत होइए, परेशान मत होइए, इन सब चीज़ों को हम बहुत ही सेपरेटली आपके साथ में कवर करेंगे और इतने अच्छे से कवर करेंगे ना, आप खुद ब खुद बिना कॉलेज के लॉयर बनाने वाला हूँ आपको अपने टॉपिक से related. Legal and under the Indian constitution, ठीक है, इंडिया में आपको लीगल एड किस तरीके से मिलती है, ठीक है। नालसार रेगुलेशन क्या होता है 2010 का, इसके बारे में भी स्पेशलाइज्ड वीडियो है। Criteria for giving free legal services, किस तरीके से आप फ्री लीगल सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो। लोक अदालत क्या होती है, legal aid in context of social justice and human rights, ठीक है। बेसिकली लीगल सर्विस जो एक लॉयर प्रोवाइड करता है उसको अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में हम लोग इस पूरी वीडियोस में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इसको करने के बाद में आप अपने राइट से भी देखो, लॉ पढ़ने का बस एक इतना आसान नहीं होता कि आप एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हो। जब हम लोग अपनी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते थे ना, तो जो हम लोग के सर थे, लाइक मेरे एक सर थे, वो बहुत अच्छा लॉ पढ़ाते थे। जब मैंने उनसे लॉ पढ़ा ना, तो मुझे लगा कि यार ये मेरे राइट्स हैं, ये मेरे अधिकार हैं, ये मेरी ड्यूटीज है नेशन के नेशन के लिए, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से मैं अवेयर हुआ। लोग उसके बाद में मेरे साथ में कुछ भी बातें करते थे तो मैं उनको ये कहता था कि भाई ये मेरे राइट्स हैं, ये मेरी ड्यूटीज हैं। तो इससे आप लोग अपने लीगली लीगैलिटी के लिए, आप एज अ सिटीजन ऑफ अगर इंडिया हो तो अपने लीगल राइट्स एंड ड्यूटी से अवेयर भी होते हो अगर आप इसको पढ़ते हो तो। तो सिर्फ और सिर्फ एंट्रेंस एग्जाम के लिए मत पढ़ो, जो भी चीजें मैं पढ़ा रहा हूं उसको अच्छे से अपने लिए पढ़ो, ठीक है।
अब देखो लॉ को इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में हम लोग कैसे कवर करेंगे। Introduction to international law, international law क्या होता है, सोर्सेज ऑफ इंटरनेशनल लॉ क्या होते हैं, ट्रीटीज, कस्टम्स, ट्रीटीज क्या होती हैं, आप ट्रीटीज और कस्टम्स में डिफरेंस क्या होते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस क्या होता है और उसके डिसीजंस कैसे बाइंडिंग होते हैं इंडिया के ऊपर, ये भी चीजें को हमें पढ़ना है। बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन है जैसे आईसीजे हो गया और बहुत सारे ऐसे जो, जो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि लीगल कंटेक्स्ट हमारे इंडिया के साथ में जुड़े हुए हैं, जैसे यूनाइटेड नेशंस के साथ में हम जुड़े हुए हैं, तो इन सब चीज़ों को भी पढ़ेंगे। International institutions, international human rights के बारे में पढ़ेंगे, कस्टमरी इंटरनेशनल लॉ, सिटीजन्स और पर्सन के बीच में डिफरेंस क्या होता है। अब आप लोग ये बात बताओ, मुझे एक अचानक से याद आ गया, सिटीजन्स इंडिया के होते हैं, उनको जो राइट्स मिलते हैं वो पर्सन्स को नहीं मिल सकते। पर्सन क्या होते हैं, जो भी फॉरेनर्स भी अगर इंडिया में आके रह रहे हैं तो वो भी पर्सन कहलाएंगे, ठीक है, और सिटीजन्स भी पर्सन कहलाएंगे। देखो सिटीजन्स पर्सन कहला सकते हैं पर पर्सन सिटीजन नहीं कहला सकते। सिटीजन क्या होता है, वो इंडिया की लीगैलिटी के साथ में नेशनल सिटीजन होते हैं, पर पर्सन हर किसी को कह सकते हो जो कि इंडिया में एग्जिस्ट करता है उस पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम पे, ठीक है। तो ऐसे डिफरेंसेस हमें देखने को मिलेंगे। इंटरनेशनल एंड म्यूनिसिपल लॉज क्या होता है, इंटरनेशनल लॉ इन इंडिया क्या होता है, और डिस्प्यूट रिजोल्यूशन मैकेनिज्म जैसे कि हमने बात की, और साथ में साथ में इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में जैसे कि आईसीजे होगा, आईसीसी हो गया, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, और अदर जो हमारे ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं इनके बारे में भी हम लोग स्टडी करेंगे। उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट और मेरी favourite topic legal maxims. Legal maxims में ना, जैसे सपोज करो मैं आपको इंग्लिश में कहता हूं बॉय, तो आप समझ जाते हो ना कि लड़का बोल रहा है ये। मैं आपको बोलता हूं लीगल, तो आप समझ जाते हो भैया कुछ लीगल से रिलेटेड बोल रहा है। इसी तरीके से जो जुडिशरी होती है ना, उसमें कुछ स्पेसिफिक वर्ड्स होते हैं जिनका कुछ मतलब होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपके लिए एक एग्जाम्पल लेके आया हूं, डॉली इनकैपैक्स, ठीक है। मान लो कोई एक बच्चा है, वो सात साल से कम उम्र का है और उससे गलती से किसी का लाइक मर्डर हो जाता है, मतलब वो किसी अनअवेयर होकर के किसी को मार देता है। उसके बाद में उसके ऊपर कोर्ट की प्रोसीडिंग्स नहीं हो सकती है क्योंकि वो अनअवेयर है कि वो क्या कर रहा है, उसको नहीं पता कि क्या सही है क्या चीज गलत है। तो ऐसे केस में उस बच्चे को हम लोग बोलेंगे डॉली इनकैपैक्स। डॉली इनकैपैक्स मतलब इनकैपेबल ऑफ कमिटिंग क्राइम, वो कैपेबल ही नहीं है क्राइम कमिट के लिए। तो ऐसे लोगों को, जो लोग डॉली इनकैपैक्स होते हैं उनको जुडिशरी क्या बोलती है, माफ कर देती है, सजा नहीं देती है। Next, injuria sine damnum. Injuria sine damnum का मतलब क्या होता है, इंजरी विदाउट डैमेज। देखो लीगली अगर आपको कोई डैमेज पहुंचाता है तब आपके लिए उसके लीगल प्रोविजंस होते हैं, आपको उसको सजा मिलेगी। पर अगर आपको डैमेज नहीं पहुंचा है, सिर्फ इंजरी पहुंची है, तब उसके केस में उसको मतलब फॉरगिव कर दिया जाएगा। तो देखो ऐसी चीजें हम लोग पढ़ेंगे ना, बहुत इंटरेस्टिंग है यार लॉ। तुम लोग एक बार मेरे साथ इनरोल होकर के इस चीजों को पढ़ोगे ना, इतनी अच्छे से समझ में आएंगी चीजें कि तुम लोग कहोगे भैया और ज्यादा हम लोग कोई कॉन्टेक्ट लेकर के आइए। तो ये सारी चीजें हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है, लीगल मैक्सिम्स को। साथ ही साथ meaning with illustrations of the legal maxims will be covered in detail in this video, ठीक है। आने वाली वीडियोस में हम लोग इसको डिटेल में कवर करेंगे। फिर से एक बार हम लोगों ने देख लिया था कि हमारे एडवर्टाइजमेंट का कोर्स था, तो ठीक है, एक बार हम लोग जल्दी से एक बार पूरे स्लाइड्स को देख लेते हैं कि हम लोग बेसिकली कवर क्या किए। बस एक जल्दी से इसका हम लोग ओवरव्यू ले लेते हैं। तो देखो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे एडवांटेजेस, सॉरी एडवांटेजेस नहीं, देखो, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे जुडिशरी के बारे में, उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे टॉपिक्स ऑफ लॉ में, टॉपिक्स ऑफ लॉ में law of property, law of contracts, law of torts, education, introduction to criminal law in India. उसके बाद में हम लोग arbitration, tribunal, adjudication and ADR के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे ह्यूमन राइट्स के बारे में जो कि इंडिया में एग्जिस्ट करते हैं। फिर लीगल प्रोफेशंस इंडिया में किस तरीके से इनके बारे में, लीगल सर्विसेज कैसे काम करती है इंडिया में इसके बारे में, इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में अपने राइट्स के बारे में जानेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे लीगल मैगजीन्स के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे एडवांटेज ऑफ दिस कोर्स, ठीक है। तो जो, जो इसके बारे में तो तुम लोग जानते ही हो। तो फ्रेंड्स ये था पूरा वीडियो, ये था पूरा कंटेक्स्ट जिस तरीके से हम लोग अपनी आने वाली वीडियोज में लॉ को पूरी तरीके से कवर करने वाले हैं। सो अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है तो पंचानवे उन्नीस अड़तीस बत्तीस बहत्तर पे आप कॉल करके हमारे इस पूरे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो बिना किसी देरी के। जल्दी से आपका सीयूटी यूजी का एग्जाम होने वाला है 2023 का, और एकदम रिवीजन भी जल्दी से करना चाहते हो ना यार, तो जल्दी से एनरोल कर जाओ और जल्दी से रिवीजन करो, निकालो कॉलेज, जाके पढ़ाई करो, अपने सपने पूरे करो, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा ओवरव्यू आज के इस वीडियो का, जिसमें हमने कवर किया डिफरेंट टॉपिक्स को अच्छे से प्रिसाइसली। आने वाली वीडियोस में हम क्या चीजें कवर करेंगे इसके बारे में भी हमने जाना। सो फ्रेंड्स मिलते हैं हमारी आने वाली वीडियोस में, तब तक के लिए आप देखते रहिए BHU Pathshala और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। जय हिंद।